नमस्कार। आज मैं फिर दो दिन तीन दिन के गैप के बाद आपके सामने उपस्थित हो रहा हूँ। पहले जो तीन चार दिन त्योहारों के समय मैं नहीं उपस्थित हो पाया, उसका कारण मैंने बताया था। आज मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों ने, हमारे बहुत से शुभचिंतकों ने, बहुत से परिवार के तमाम सदस्यों ने मुझे मेरी नई जिम्मेदारी के लिए बधाई दी है। आप लोगों ने भी पढ़ा होगा। कोई एक हफ्ते पहले मुझे uttar pradesh सरकार ने एक नई जिम्मेदारी सौंपी है, मेरा अपॉइंटमेंट किया है। Uttar Pradesh expressways and industrial development authority, UPEIDA जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। आप गूगल में जाएंगे तो शायद आपको इसकी विस्तार से जानकारी हो जाएगी। हिंदी में इसको uttar pradesh एक्सप्रेसवेज और औद्योगिक विकास प्राधिकरण जाना जाता है। It's authority, UP government की है। इसमें मुझे नोडल अफसर Purvanchal expressway for security and safety and traffic management and regulation, इस स्पेसिफिक टास्क के लिए पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के लिए मुझे अपॉइंट किया गया है। ये पूर्वांचल एक्सप्रेसवे करीब 340 किलोमीटर लंबा है। लखनऊ से शुरू होकर ये बिहार के बॉर्डर यानी बक्सर और बलिया के बीच में जो पुल है उससे करीब 18 किलोमीटर पहले जिला गाज़ीपुर में हैदरिया में ये टर्मिनेट होगा। 340 किलोमीटर लंबा 6 लेन एक्सप्रेसवे। uttar pradesh में इसके पहले जो एक्सप्रेसवे बना, इस अथॉरिटी ने जिसको बनवाया, वो लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे था, जो पिछले 5 सालों से चल रहा है। इसमें नई जिम्मेदारी के साथ जो मैं आपके समक्ष समय नहीं दे पाया, उसका कारण ये था कि ये एक्सप्रेसवे बनकर तैयार हो गया है, इसकी रोड बनकर तैयार हो गई है, बाकी पैराफेरनेलिया भी बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा। और इसी महीने की 16 तारीख को माननीय प्रधानमंत्री जी इसको राष्ट्र के नाम समर्पित करेंगे। इसका उद्घाटन होगा, जिस पर गाड़ियों का आवागमन शुरू हो जाएगा। इसी कारण से मैं अपने तमाम टीम के लोगों और अधिकारियों के साथ बार-बार यहाँ से गाज़ीपुर, यहाँ से मऊ, यहाँ से आज़मगढ़, यहाँ से सुल्तानपुर और वो स्थान जहाँ पर माननीय प्रधानमंत्री जी को उद्घाटन करना है, वहाँ तक जाने की वजह से आ, रात ही में, बहुत रात में लौट पाता था और आपको समय नहीं दे पा रहा था।
एक्सप्रेसवेज की सिक्योरिटी जो देश भर की है उसको सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर करती है। तमाम महाराष्ट्र में बहुत ढेर सारे हैं, जैसे मुंबई से पुणे तक का हाईवे है और बहुत ढेर सारे देश भर में हाईवेज, एक्सप्रेसवेज बने हैं, नॉट हाईवेज, एक्सप्रेसवेज बने हुए हैं। तो इस एक्सप्रेसवे के लिए एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का या इंटरनेशनल जो इनके मानक हैं, अंतर्राष्ट्रीय मानकों पर आधारित एक फुल प्रूफ सिक्योरिटी मॉडल तैयार किया जाना है, जिसकी जिम्मेदारी सरकार ने दी है। इसी वजह से पिछले दो तीन दिनों से मैं आपके समक्ष नहीं आ पाया। दूसरी एक और इम्पॉर्टेंट बात आपको बतानी है कि ये जो तमाम साइबर फ्रॉड के तरीके हैं, इसी तरह के एक फ्रॉड से मेरा भी आमना सामना हुआ। बात परसों रात की करीब डेढ़ बजे की है। एक व्हाट्सएप मैसेज आया मेरे पास, जिस पे फ़ोटो लगी हुई थी एक बहुत ही मशहूर रिटायर्ड आईएएस अफसर जो प्रमुख सचिव राज्यपाल रहे हैं और यहाँ अलग अलग कैपेसिटी में बहुत इंपॉर्टेंट जगहों पे रहे हैं, लेकिन कोई सात आठ साल पहले वो रिटायर हो गए। जब मैं यहाँ एसपी सिटी था तो वो उस समय प्रमुख सचिव श्री राज्यपाल थे। उनकी फ़ोटो लगी हुई और एक नंबर से, अननोन नंबर से उनकी फ़ोटो आई, मैसेज आया, hi Rajesh, how are you, hoping everything is fine at your end. मुझे फ़ोटो देखी मैंने, मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि पिछले दस सालों से कभी इन्होंने मैसेज नहीं किया, कभी कॉल नहीं किया। रिटायरमेंट के बाद संभवतः ये उड़ीसा अपने गृह राज्य में चले गए थे। अचानक कैसे इन्होंने याद किया। मैंने भी तुरंत रिप्लाई किया, I am fine sir, how are you, और कहाँ हैं आप, where are you now located. इसके पहले कि वो उसका जवाब दे, उधर से एक आया कि Rajesh, I want to connect you with my page. Exact wording ये थी, I want to connect you with my page. मैंने पूछा विच पेज? फिर अगले मैसेज दिया Facebook पेज क्वेश्चन मार्क। उसने कोई जवाब नहीं दिया। मुझे थोड़ा अटपटा लगा क्योंकि वो इतने शालीन, सज्जन, वेल बिहेव्ड आईएएस अफसर रहे, उनकी बड़ी अच्छी रेपुटेशन uttar pradesh काडर में रही है। मैंने इसके पहले कि मैं कुछ कहता, उन्होंने एक मैसेज दिया कि Rajesh, just to connect you from my connect you to my page, you will get a six digit number, code number, please send me that code number. And WhatsApp has given me this code number, six digit का नंबर थ्री फोर फाइव समथिंग करके एक नंबर उन्होंने दिया।
मुझे थोड़ा सा अटपटा सा लगा कि इतने दिनों बाद कोई आदमी मुझे अपने किसी पेज से, जिसका नाम भी नहीं बता रहा है वो, क्योंकि अगर वो Facebook पेज बताते तो मैं कहता सर लिंक भेज दीजिए, मैं ऐड हो जाऊंगा। थोड़ा सा अटपटा लगा। मैंने उस नंबर को कॉल किया, वो नंबर बंद था। फिर मैंने उस पर व्हाट्सएप कॉल की, तुरंत कट गया और मैसेज आया कि right now I am in a video conference, will talk to you later. रात में डेढ़ बजे एक रिटायर्ड अफसर, आईएएस अफसर जो छः सात साल पहले रिटायर हो गया हो, कौन सी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करेगा? फिर मैंने जवाब लिखा, sir just wanted to speak to you. उसका मैसेज आया कि the code number has a time limit, please send me immediately, I have send you my code number. मैंने फिर व्हाट्सएप कॉल मिला दी। उसके तुरंत बाद उसने मेरा नंबर ब्लॉक कर दिया। मेरी समझ में नहीं आया। मुझे ध्यान आया कि मुझसे करीब पंद्रह दिन पहले एक हमारे परम मित्र हैं, उन्होंने मुझे एक समस्या बताई थी। उन्होंने कहा, भाई साहब मेरा व्हाट्सएप हैक हो गया। हमने कहा ये संभव नहीं है, end to end encrypted WhatsApp कैसे आपका हैक हो जाएगा? बोले साहब मेरा व्हाट्सएप मेरे फ़ोन पर नहीं चल रहा है, पर ये चल कहीं और रहा है क्योंकि उस पर मेरी तस्वीर है और वो हमारे जो फ्रेंड्स हैं उनसे बात कर रहा है, तरह तरह की बातें उनसे पूछ रहा है। लोगों ने फ़ोन करके मुझे बताया, मैं हैरान हूँ। तो मैंने कहा फ़ौरन ऐसा काम करिए कि जिन लोगों से बातचीत उसकी हो रही है उनसे स्क्रीनशॉट मंगा के कल आप साइबर सेल में इसकी शिकायत कर दें और तब तक के लिए अपना फ़ोन ऑफ कर दें, फिर ऑन करें, हो सकता है ठीक हो जाए, क्योंकि इस तरह की बात मुझे पता नहीं थी। उन्होंने फ़ोन ऑफ कर दिया। सवेरे उन्होंने बताया कि साहब मैं सुबह तक फ़ोन हमारा ऑफ रहा, लेकिन मेरा व्हाट्सएप चल रहा है। मेरा नहीं, जो मेरे नाम का जिस व्हाट्सएप को मैं जिक्र कर रहा हूँ, जिसने भी हैक किया है वो उसको चला रहा है और बराबर मेरे कांटेक्ट में जो जो लोग हैं उनसे सबसे बात कर रहा है। मेरे रिश्तेदारों में जो महिलाएं हैं, मेरी भाभी हैं या बाकी लोगों से वो बराबर बात कर रहा है, तरह तरह की सूचनाएं उनसे मांग रहा है। तो मैंने कहा वो साइबर क्राइम वाले ही ये समझ पाएंगे, मेरी जानकारी में इस तरह का कोई फ्रॉड नहीं है। मैंने फ़ौरन गूगल उठाया, परसों रात में ही करीब दो बजे के आसपास गूगल किया, फ़ौरन गूगल पर आ गया।
कि ये व्हाट्सएप का नए तरह का फ्रॉड है। इसका नाम है व्हाट्सएप ओटीपी फ्रॉड और कहीं कहीं इसका नाम लिखा है गूगल में व्हाट्सएप ओटीपी स्कैम। और इसके बारे में पूरी जानकारी ये दी हुई है इंडिया टुडे में। इंडिया टुडे के अंक में ये सारी जानकारी दी हुई है। ये है इसी मई या जून का है जिसमें ये जानकारी दी दी गई है। छः अप्रैल छः अप्रैल 2021 के इंडिया टुडे के एडिशन में इस फ्रॉड की पूरी जानकारी दी है। आप नेट पे चले जाएं और इसको सर्च करें। उसमें तरीका ये बताया गया है कि आपके नंबर पर व्हाट्सएप कोई आदमी उसको लॉगिन करता है। व्हाट्सएप पे जब आप जाएंगे तो आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, तो आप अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे। लेकिन जो फ्रॉडस्टर हैं उनको अगर आपका मोबाइल नंबर मिल गया तो वो आपका नंबर ट्राई करेंगे। जब वो नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे तो वो कहेगा कि आपका, आपने मोबाइल शायद चेंज किया है, आपके पुराने नंबर पर एक ओटीपी भेजा जा रहा है, कृपया वो ओटीपी लिखें। और जैसे ही आप ओटीपी लिखेंगे आपके मोबाइल फ़ोन से पूरा व्हाट्सएप उसके मोबाइल फ़ोन पर चला जाएगा। उसके पास व्हाट्सएप पे आपने जो जो चीज़ें सेव कर रखी हैं, जिससे जिससे बात करते हैं, चैट की डिटेल सब उसके आसपास, उसके पास चली जाएगी। उसमें आपने मम्मी के नाम से, पापा के नाम से, बहनों के नाम से, घर लिख के और नाम, पत्नी का नाम है तो नाम से आप फीड किए रहते हैं। फिर वो उसको फ़ोन करेगा, व्हाट्सएप पर उसको वो करेगा, चैट करेगा, कहाँ हो क्या हो। उसे अटपटा लगेगा कि भाई ये तो यही है, ये क्यों पूछ रहे हैं। लेकिन इतनी स्मार्टली वो करते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे किसी व्यक्ति को ओटीपी फ्रॉड या स्कैम में, जिनमें पटनायक साहब का भी नंबर रहा होगा, वो उसने, क्योंकि उनके वो उनके पास मेरा नंबर फीड था, उस समय मैं एसपी सिटी था, वो हैक करके वो इस तरह से हमारे कॉन्टैक्ट सब हैक करना चाहता था। मैं बता इसलिए रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि मेरे किस्सागोई परिवार का कोई सदस्य इस तरह की जालसाजी के जाल में फंसे।
सभी लोग एक बार फिर से गूगल पे जाके इस व्हाट्सएप ओटीपी स्कैम के बारे में, क्योंकि जो आदमी आपको मैसेज करेगा आईडी उसकी वही होगी जो आप हमेशा इस्तेमाल कर रहे हैं, फ़ोटो उसकी वही लगी होगी, नंबर अलग होगा, नंबर अलग होगा उसका बताते हैं पूछने पर जो मैंने डिटेल देखे, उनका ये मेरा नया नंबर है और आपको इसमें कनेक्ट करने के लिए ताकि हम नए पेज पे हम लोग चले जाएं, या लिखते हैं कि मैंने एक नया बिजनेस अकाउंट खोला है, आपको कनेक्ट करने के लिए जो सिक्स डिजिट ओटीपी आएगी, ओटीपी नहीं कहते हैं, कोड कहते हैं, सिक्स डिजिट कोड जो आएगा वो हमको दे दीजिए। आपने ये सिक्स डिजिट कोड दिया नहीं कि आप लुट गए। सारी इंफॉर्मेशन व्हाट्सएप की, अगर आपकी किसी महिला मित्र से बात हो रही है या महिला की किसी अपने पुरुष मित्र से बात हो रही हो तो वो चैट के स्क्रीनशॉट करके और आपको ब्लैकमेल भी शुरू करेगा। आपके कांटेक्ट में जो आप उसको लगता है कि ये सीनियर हैं या रिश्तेदार हैं, उसको भेजेगा। तो ये नए तरह का साइबर फ्रॉड शुरू हुआ है। पहले जो चल रहा था वो फेक आईडी Facebook में बना के, जिसका मैं भी चार बार शिकार हुआ हूँ, आपकी फ़ोटो डाउनलोड कर ली, आपके दस पंद्रह कॉन्टैक्ट्स जो हैं Facebook फ्रेंड हैं उनकी फ़ोटो डाउनलोड कर ली और फिर आपको रिक्वेस्ट भेजी कि मुझे अर्जेंट बीस हज़ार रुपये की ज़रूरत है, या आपको उसने, हालांकि उसको कभी चैट डिटेल्स नहीं मिलेंगी, इसमें तो पूरा का पूरा व्हाट्सएप उसके पास चला जाएगा। अगर उसका बैकअप उसने डाउनलोड कर दिया तो दो साल के चैट उसके पास चले जाएंगे। इसलिए आपका कोई कितना भी नज़दीक व्यक्ति, नज़दीकी व्यक्ति आपसे व्हाट्सएप करके ये पूछे कि ज़रा सिक्स डिजिट कोड बता देना, आप पहले फ़ोन करके उससे पूछ लीजिए, आपको पता लग जाएगा। और जैसे ही आपने पूछा ताछी शुरू की, आपको ब्लॉक करके वो अगले नंबर पे, अगले कॉन्टैक्ट पर लग जाएगा। तो मेरी मेरी मैं बार बार crime के प्रति आपको जो सावधान करता हूँ, मेरी किस्सा गोई का पूरा मकसद ही यही है कि आप crime के बारे में जानें, उससे बचाव के तरीके के बारे में जानें, क्रिमिनल मेंटेलिटी के बारे में जानें, क्रिमिनल बिहेवियर के बारे में जानें, वो परिस्थितियाँ जिसमें crime होता है उसके बारे में जानें, ताकि आप सुरक्षित रह सकें। इसलिए मैंने इसका जिक्र करना ज़रूरी समझा। तीसरी बात और, जब मैंने लाइव किया था, ठगी के बारे में बताया था एपिसोड 338 में, उसमें ठगी और जालसाजी के बारे में एक किस्सा बताया था कि एक असिस्टेंट इंजीनियर को दो लोगों ने विजिलेंस का ऑफिसर बनकर रोक लिया और उनके पैसे ले लिए। उसी में ये भी जिक्र किया था कि जो ठगी का नया तरीका चल रहा है, महिलाओं को कहीं सुनसान जगह पर किनारे रोक लिया दो लोग उसमें पुलिस की वर्दी में या सादी वर्दी में हैं तो अपने आप को पुलिस बता के कि देखिए आगे फलां जगह भीड़ है, आपकी चेन खींच सकती है, छीन सकती है, ये लिफाफा ले लीजिए, इसमें इसको रख के और इसे अपने पास सुरक्षित रख लीजिए। महिला को लगता है कि हमारे भले की बात कर रहा है, वो अपनी चेन, अंगूठी ये सब निकाल के उसमें रख के लिफाफे में, लिफाफा वो देते हैं और फिर उसके बाद एक सेकंड के बाद लिफाफे को बंद करने के लिए और तीन चार जगह तो वो स्टेपलर रखे रहते हैं, लाइए बहन जी मैं इसका स्टेपल कर दूं ताकि ये खिसके नहीं। स्टेपल कर दिया। इस बीच में उनका दूसरा साथी उसी तरह के एक लिफाफे में जिसमें कंकड़ पत्थर रखा हुआ है वो उनको पकड़ा दिया। जाके जैसे ही खोला उन्हें इस बात का पता लग गया। मैं इसलिए भी उस एपिसोड में मैंने आपको बताया था कि आप इसके शिकार न हों। आप तुरंत कह दें कि भाई साहब मैं रख लूँगी, आप परेशान मत होइए, या कह दीजिए कि आगे हमारा बेटा खड़ा हुआ है भाई सामने और मैं अभी उसको लेके आती हूँ तब आपसे बात कराऊंगी, भाग जाएगा। इस एपिसोड के बाद 9 नवंबर 2021 को गोरखपुर से श्री राजेश सिंह, हमारे बहुत रेगुलर परिवार के व्यूअर हैं, आप बहुत कमेंट भी करते हैं, आप देखिएगा, उन्होंने एक मेल भेजा। उन्होंने लिखा कि मैंने आपका वो एपिसोड सुना था और उसी तरह की एक घटना आज के अखबार में है, बहुत डिटेल में लिखा हुआ है। अखबार की कटिंग उन्होंने मेल के साथ अटैच करके भेजी। बोले यही एग्जैक्टली ये क्राइम जो आपने बताया था वो गोरखपुर में हुआ है, एक महिला को उन्होंने लूट लिया। वो दैनिक जागरण की कटिंग मैं आज कम्युनिटी में डालूंगा, 9 नवंबर 2021 की, और मैंने आपको बताया था ये 25 अक्टूबर 2021 को। उसमें लिखा है कि सिंघाड़िया के बसेरा कॉलोनी की रहने वाली दुर्गावती जी संडे को 12 बजे Mahamana Madan Mohan Malviya university of technology, बड़ा फेमस वहाँ का इंजीनियरिंग कॉलेज है, के सामने, गेट के सामने बने हुए बस स्टैंड पर इंतज़ार कर रही थी बस का। उन्हें शायद देवरिया जाना था। इसी बीच में दो लोग मोटरसाइकिल से आए। उन्होंने कहा कि देखिए आप बस में चढ़ेंगी और बस में पिछले 3 दिन से चैन और ये सब बदमाश खींच ले जाते हैं, तोड़ ले जाते हैं, आप कृपा करके इसको एक लिफाफे में, एक लिफाफा दिया उन्होंने कहा इसको लपेट के रख लीजिए। और उसी जालसाजी में वो गहने वाला लिफाफा ये ले गए और कंकड़ पत्थर वाला लिफाफा उनको पकड़ा गया। वो जैसे ही आगे बढ़े वैसे ही महिला ने फ़ौरन लिफाफा खोल के देख लिया, देखा कंकड़ पत्थर है। वो चिल्लाई, भागी, लेकिन वो मोटरसाइकिल से चले गए। 2021 और 20 की दसियों घटनाओं का जिक्र इस आ, कटिंग में है।
फिर मेरा निवेदन है, मेरी, मेरा रिक्वेस्ट है कि हमारे परिवार, किस्सागोई परिवार के किसी भी व्यक्ति के साथ ऐसी घटना न हो, इसलिए मैं आपको श्री राजेश सिंह के उस मेल के बारे में बता रहा हूँ। आज मैं उसे पोस्ट कर दूंगा। कुछ लोगों ने और तमाम दुखी होकर बातें लिखी, जैसे मेरे एक तो तीन चार दिन तब मैं एबसेंट रहा और अभी दो दिन, इससे नाराज़ हुए लोग, हमारे परिवार के ही लोग। बुलेट राजा लिखते हैं कि साहब आप चार पांच एपिसोड रिकॉर्ड करके रखा करिए और जिस दिन आपको ना आना हो उस दिन उनको अपलोड कर दिया करिए, इससे आपकी कंटिन्यूटी बनी रहेगी। राजा भाई, बड़ा कठिन होता है कि आ, हम जो है किसी घटना के बारे में जिसके बारे में आपको बता रहे हैं उसके फैक्ट्स को पहले जान लें। पुरानी पेपर कटिंग्स ढूंढनी पड़ती हैं, अपनी डायरी को देखता हूँ, कोशिश करता हूँ कि हो सकता है ये नेट पे मिल जाए ताकि फैक्ट्स को कोई चैलेंज न करे। इस पूरी प्रोसेस में डेढ़ दो घंटे लग जाते हैं और अगर मैं तीन चार या एक भी अगर एक दिन में स्टैंड बाई के रूप में रिकॉर्ड करूँगा तो समय लगेगा। मैं तो सिर्फ इसलिए इतना अपना अभी रिकॉर्ड करूँगा, फिर इसको अपलोड करूँगा, थंबनेल इसमें लगेगा, तब आपके पास तक पहुँचेगा। दो दो ढाई घंटे इसमें लग ही जाते हैं। ये सही है कि मैं देर में करता हूँ, रात में करता हूँ और अब नई जिम्मेदारी हो गई है तो हो सकता है समय कम मिले। मैं पहले ही बता दूं कि चूंकि सोलह तारीख को माननीय प्रधानमंत्री जी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को देश के नाम समर्पित करेंगे, उद्घाटन करेंगे। इस बीच में हो सकता है अपने विभागीय कार्य से, अपने नए दायित्व के कारण, और जब भी मैं शाम को छः बजे के बाद दो घंटे के लिए भी फ्री रहता हूँ तो मैं ज़रूर रिकॉर्ड करता हूँ। इतने दिनों से हो रहे, करीब इधर तीन पाँच छः दिनों को छोड़ दीजिए, मैंने कभी इस तरह का कोविड होने के दौरान को छोड़कर कभी इस तरह आपने मैंने मिस नहीं किया होगा। उस समय जब मैं पीलीभीत में स्टे करता था तब ज़रूर मैं बता के गया था कि साहब वहाँ संभव नहीं है, नेट नेटवर्क वहाँ नहीं है पीलीभीत में, इसलिए दो चार छः दिन के लिए। लेकिन इस बीच में जो इरेगुलर हुआ हूँ उसका ये कारण है। एक और हमारे किस्सागोई परिवार के सदस्य हैं, परसों का उनका कमेंट पढ़िएगा, श्री महेश सिंह सिंह, ये आईडी है। उन्होंने लिखा कि देखिए मैंने आपके चैनल को कभी सब्सक्राइब नहीं किया, लेकिन मैं देखता रहता हूँ, आपका कोई टाइम नहीं है, कभी शाम को अपलोड कर देंगे, कभी देर रात करेंगे, कभी करेंगे ही नहीं, कभी गायब हो जाएंगे। इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि न मैंने कभी सब्सक्राइब किया था और न मैं कभी करूँगा। ये कमेंट में आप पढ़िएगा। और उसका रीज़न लिखते हैं कि जिसके टाइम का ही कोई ठिकाना नहीं है उसके पीछे मैं क्यों भागूं। महेश सिंह जी, गुस्से में आपने ज़्यादा लिख दिया।
एक दो दिन नहीं आया तो मेरे टाइम का ठिकाना नहीं है, ऐसा नहीं है। आपके पास चैनल में सारे तीन सौ चालीस बयालीस जो भी हैं वो आपके पास हैं, आप उसमें टाइम देख लिया करिए, कब अपलोड किया गया, कब से लोगों ने देखना शुरू किया, लगभग वही टाइम है ऑफिस के काम से या बाकी काम से। अच्छा, उस समय तो दो बार के कोविड में ऑफिस के भी काम नहीं हुआ करते थे, तो टाइम से अपलोड हो जाया हो जाया करता था। अभी जब मैं रिटायरमेंट के बाद फ्री था, खाली था, तब भी बहुत गैप नहीं हुआ, लेकिन अब ये थोड़ी सी मजबूरी है। दूसरा, ये मैं चैनल या ये जो एपिसोड हैं, ये मैं कोई पैसे के लिए, मैं कोई प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ। डेढ़ साल दो साल तो मैंने मोनेटाइज ही नहीं किया, और आप ही लोगों के रिक्वेस्ट के बाद कि साहब आप तो रिटायर हो गए, मोनेटाइज कर लीजिए। कभी मेरा ध्यान इस पर नहीं रहा कि मैं आ, नहीं करूँगा तो मेरे पैसे नहीं बनेंगे, ऐसा कभी नहीं रहा। मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि हमारे से जुड़े हुए सभी लोग, हमारे परिवार के सभी लोग किसी न किसी तरह की क्राइम से उनका बचाव कैसे होगा, इसलिए मैं इतनी मेहनत करके आपके सामने क्राइम की घटनाएं ले आता हूँ। मेरा कोई आ, मैं यू मैंने बहुत बार बताया कि मैं प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ, मेरे पास कोई टीम नहीं है। मैं अपनी याददाश्त और फैक्ट्स को स्ट्रेट करके आपके सामने क्राइम की वो घटनाएं ले आता हूँ जिससे आपको थोड़ा सबक मिले, आप थोड़ा सावधान हों, आपके दिमाग में वो चीज़ बनी रहे। अब आज की वारदात, काफ़ी टाइम हो गया, आज की वारदात फिर है लखनऊ की। थाना है कृष्णा नगर, मोहल्ला है किला मोहम्मदी और तारीख है 22 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे। वीकर सेक्शन के लिए बनी कॉलोनी में मकान number E one zero eight M में कांस्टेबल सूर्य नारायण चतुर्वेदी का परिवार रहता था। वो खुद भी रहते थे और परिवार रहता था। पहले कभी वो पोस्ट रहे होंगे आसपास, उन्होंने खरीद लिया, लेकिन उस दिन उनकी पोस्टिंग कृष्णा नगर की ही एक दूसरी चौकी बिजनौर में थी और वो रात की ड्यूटी पर तैनात थे। सवेरे सवेरे करीब आठ बजे इनके ठीक पड़ोसी यतीन्द्र कुमार त्रिपाठी ने पुलिस को सूचना दी कि साहब, हमारे जो पड़ोसी हैं श्री नारायण चतुर्वेदी जी, सूर्य नारायण चतुर्वेदी जी, इनके परि, पूरे परिवार की हत्या हो गई है, जबकि चतुर्वेदी जी ड्यूटी पर अपनी चौकी पर हैं।
इतना सुनना था, इंस्पेक्टर गिरते पड़ते तुरंत पहुंचे। बड़ी घटना थी, एक पुलिसकर्मी के परिवार की हत्या थी। आप समझ सकते हैं कि पुलिसकर्मियों में आक्रोश आने में समय लगता नहीं है। तुरंत मौके पर पहुंच के उन्होंने देखा कि कांस्टेबल सूर्य नारायण चतुर्वेदी की पुत्री कुमारी नीतू पाँच वर्ष, पुत्री कुमारी विकी तीन वर्ष और पुत्री कुमारी इंदु डेढ़ वर्ष शरीर धारदार हथियारों से अटा पड़ा था। तीनों की मृत्यु हो गई थी। उनकी पत्नी सीता देवी, जिनकी उम्र 28 साल थी, वो भी अचेत अवस्था में घायल पड़ी हुई थी। ऐसा लग रहा था शायद इनकी मृत्यु हो गई। सिपाहियों ने, बाकी लोगों ने देखा तो उनकी सांसें चल रही थीं। फौरन उन्हें अस्पताल के लिए भेजा गया। इतनी गंभीर घटना थी। और चौथी लड़की इनकी कुमारी रिंकी, जिसकी उम्र करीब आठ साल थी, वो एक कोने में दुबकी बैठी हुई थी। वो मानसिक रूप से दिव्यांग थी, मंदबुद्धि थी और उसकी ग्रोथ, मेंटल ग्रोथ न के बराबर थी। उससे पूछने का प्रयास किया गया, लेकिन वो कोई भी चीज़ न समझ पा रही थी, न बता पा रही थी। इतनी बड़ी घटना के एक सर्विंग कांस्टेबल, जिसकी तैनाती उसी थाने के दूसरे चौकी पर है, उसके परिवार की हत्या हो जाए, लगभग पूरे परिवार की। आईजी जोन थे उस समय करमवीर सिंह, वो भी भागते दौड़ते मौके पर पहुंचे। डीआईजी रेंज थे श्री ए के गुप्ता, वो भी मौके पर। एसएसपी लखनऊ उस समय थे ए के डी द्विवेदी साहब, वो भी पहुंचे। एसपी सिटी थे श्री सुभाष बघेल, मुझसे एक बैच सीनियर हैं, आईजी झांसी होके वो भी रिटायर हो गए हैं। ऊपर सारे लोग रिटायर, करमवीर सिंह साहब भी रिटायर हो गए, ए के गुप्ता साहब भी रिटायर हो गए, ए के डी द्विवेदी साहब भी रिटायर हो गए, बघेल साहब भी रिटायर हो गए, और एस पी आर ए थे विजय भूषण, वो आईजी हो के वो भी रिटायर हो गए। मैं एसटीएफ में था। जैसे ये सनसनीखेज घटना का पता लगा, हम लोगों को डीजी ऑफिस से डायरेक्ट किया गया कि आप लोग भी पहुंचिए। हम भी पूरा पूरी टीम लेकर वहां पहुंचे। वहां घर के भीतर एक कोने में एक फावड़ा रक्त रंजित पड़ा हुआ था। किसी के कुछ समझ में नहीं आ रहा था। सीता देवी यानी सूर्य कुमार चतुर्वेदी की जो पत्नी थी, वो सूर्यनारायण चतुर्वेदी की जो पत्नी थी सीता देवी, उनके गर्दन में गंभीर घाव था। होश में थी लेकिन वो कुछ बोल नहीं पा रही थी। कोशिश की गई कि कागज़ कलम दिया जाए, शायद वो बताएं, क्योंकि वही चश्मदीद गवाह हैं पूरी घटना की। लेकिन वो कुछ न लिख पा रही थी, न बोल पा रही थी, न समझ पा रही थी। कांस्टेबल सूर्यनारायण चतुर्वेदी को उनके ड्यूटी स्थान से खबर करके गाड़ी भेजकर उन्हें मौके पर लाया गया। वो भी बेचारा वहां पहुंच के अपने परिवार की हालत देखकर विक्षिप्त हो गया। थोड़ी देर में उसने कहा कि साहब, मेरा एक भतीजा प्रदीप भी साथ में रहता था, उसका नहीं इसमें कहीं पता लग रहा है, वो कहाँ पर है। चूंकि ये बात वहाँ मौजूद किसी पुलिस अधिकारी को नहीं पता थी कि इनका कोई भतीजा है जो इनके साथ ही पिछले साल भर से रह रहा है। उन्होंने उसका हुलिया पूछा, क्या पहने हुए था। बोले हम जब ड्यूटी पर गए थे तो ये ये पहने हुए था। उसको ढूंढना शुरू किया, तभी पड़ोस के किसी व्यक्ति ने बताया कि उसको सुबह छः बजे बदहवास हालत में घर के बाहर भागते हुए देखा था। कहाँ गया ये पता नहीं। वायरलेस पे मैसेज किया गया, पूरी हुलिया बताई गई कि जहाँ कहीं ये व्यक्ति मिले इसको तुरंत थाने पर बिठा लिया जाए। इससे पूछताछ इस तिहरे हत्याकांड के मामले में बहुत आवश्यक है। तमाम हल्ला गुल्ला के बाद अचानक जो पीआरवीज होती थी, पुलिस रिस्पांस व्हीकल होती थी, उस ज़माने में चलती थी, आजकल तो डायल हंड्रेड, वन वन टू तमाम व्हीकल चलती हैं। उस समय यही एक व्हीकल एक थाना क्षेत्र में एक चलती थी जो गश्त किया करती थी, जिस पर वायरलेस हुआ करता था। उसने वायरलेस से कृष्णानगर थाने में सूचना दी कि बिजली पासी किले के पास के जंगल में एक लड़का संभवतः पेड़ से गिर गया था, गंभीर रूप से घायल हो गया था, उसको डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बलरामपुर भेज दिया गया। मैसेज में उसका हुलिया बताया गया कि ये कपड़ा पहने हुए है, इतनी लंबाई है, ये रंग है, इस तरह की बातें बताई गई। कांस्टेबल चतुर्वेदी से ये पूछा गया कि ये इस हुलिया का तो नहीं, उसने कहा साहब ये हुलिया तो मेरे भतीजे की लग रही है। फ़ौरन उसको एक गाड़ी में बिठाकर और बलरामपुर हॉस्पिटल भेजा गया कि जाके देखो ये वही है और अगर नहीं है तो उसको ढूंढा ढूंढा जाना चाहिए। पुलिस उसको लेके वहाँ गई और उसने देखते ही पहचान लिया कि ये प्रदीप है, लेकिन तब तक प्रदीप की मृत्यु हो चुकी थी। बहुत ऊंचाई से गिरने से गंभीर चोटें आई थीं और तब तक उसकी मृत्यु हो गई थी। कुल मिला के चार लाशें हो गईं एक परिवार की, तीन बच्चियां और एक उनका चचेरा भाई, कांस्टेबल सूर्यनारायण चतुर्वेदी का भतीजा। इन चारों को इन चारों को सील बंद किया गया और फिर इनको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ गई। बाकी तीनों बच्चियों की शार्प एज्ड वेपन से एंटीमॉर्टम इंजरीज और ब्लीडिंग के कारण मृत्यु हुई थी और प्रदीप की हाइट से गिरने की वजह से मल्टीपल फ्रैक्चर्स और हेड इंजरी के कारण मृत्यु हुई थी। पुलिस ने बड़ी कोशिश की, साइकोलॉजिस्ट को बुलवाया, महिला कांस्टेबल से बात कराई कि रिंकी, जिसकी आठ साल उम्र थी, सात आठ साल उम्र थी, उससे कुछ बात पूछी जाए, लेकिन सारी मेहनत बेकार हो गई, उससे कुछ भी पता नहीं लगा, वो कुछ भी बताने की स्थिति नहीं थी। जल्दी जल्दी पोस्टमार्टम कराया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट लेके कांस्टेबल चतुर्वेदी चार लाशों को लेके अपने गृह जनपद गोंडा उनका अंतिम संस्कार के लिए, उनके अंतिम संस्कार के लिए चले गए। इस बीच में सारा ध्यान केंद्रित किया गया, टीमें बनाई गई, गोंडा भेजी गई कि इनकी कोई पारिवारिक रंजिश तो नहीं है। बाकी यहाँ जहाँ जहाँ वो तैनात रहे वहाँ जा, जानकारी करने के लिए कि यहाँ किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई तो नहीं की थी। करीब चार साल पहले इसके गांव में, गोंडा के इसके घर में डकैती पड़ी थी, जिसमें एक डकैत को मौके पर पकड़ लिया गया था। उससे भी रिलेशन देखा गया, लेकिन उसका भी पता नहीं लगा, नहीं लगा कि ये उससे कहीं से संबंधित हो। सारे लोगों को इस बात का इंतज़ार था कि सीता देवी कब बोलने लायक हों और कब पूरी बात, क्योंकि चश्मदीद वही थी और सिर्फ वही, वही और सिर्फ वही इस बात को बता सकती थी। डॉक्टर्स ने बताया कि वो खतरे के बिल्कुल बाहर हैं, लेकिन चूंकि गले में गंभीर चोट है इसलिए वोकल कॉर्ड उनकी वो उसको रिकवर होने में थोड़ा टाइम लग रहा है। हुआ भी यही, करीब एक महीने बाद वो कुछ बोलने की स्थिति में आई और दो दिन लगातार उनके बोलने और फिर उसको करेक्ट करने के बाद पूरी बात समझ में आ गई। उन्होंने बताया कि रिंकी, रिंकी को सबने देखा कि वो है तो सात आठ साल की और बिल्कुल मंदबुद्धि है, दिव्यांग है, लेकिन उसका असामान्य रूप से शरीर का विकास हो रहा था। वो उसने बताया कि वो रात भर अपने बाकी बहनों को और हमको सोने नहीं देती थी, रात भर जगती थी और किसी न किसी बहाने किसी को उठाना परेशान करती थी। पिछले एक महीने से वो प्रदीप के साथ सोने लगी।
और जब से प्रदीप के साथ सोने लगी वो कतई किसी को रात में परेशान नहीं करती थी। माँ ने बताया कि तीन चार दिन बाद मुझे कुछ थोड़ी सी प्रदीप के पास उसका सोना मुझे अच्छा नहीं लगा। मैं उसे ज़बरदस्ती अपने पास ले आई, लेकिन जैसे ही मैं सो गई वो फिर भाग गई प्रदीप के पास। तीन चार दिन कोशिश करने के बाद भी जब वो नहीं आई तो ये माना गया कि भाई है ये। प्रदीप की उम्र 22 साल थी। हो सकता है इसके पास वो कंफर्टेबल हो, इसलिए वो सोती रही। घटना वाले दिन सीता देवी ने, यानी तीनों बच्चियों की मां ने बताया कि रात में करीब साढ़े तीन बजे अचानक रिंकी की चीखने की आवाज़ आई। मेरी नींद खुल गई और उठते ही मैंने पहले कमरे की लाइट जलाई। लाइट जलाते ही जो देखा मैंने, मैं दंग रह गई। रिंकी के शरीर पे कोई कपड़ा नहीं था और प्रदीप जल्दी जल्दी अपने कपड़े पहन रहा था। सीता देवी ने बताया कि मुझे समझने में देर नहीं हुई कि आखिर ये क्यों चीखी। मैं गुस्से से पागल हो गई और मैंने कहा कि फौरन तुम इस घर से निकल जाओ, सवेरे तुम्हारे चाचा आएंगे, मैं सब बताऊंगी और तुम्हें यहाँ से सीधे गोंडा के लिए भेजूंगी और अभी तुरंत बाहर निकलो, मैं दरवाज़ा बंद कर रही हूँ। उसका कहना था उस समय प्रदीप कुछ नहीं बोला, चप्पल ढूंढ रहा था, अपनी चप्पल पाया और जैसे ही गेट के पास पहुंचा उसने वहां रखा हुआ एक फावड़ा देखा और एकदम से फावड़े से अपनी चाची सीता देवी पे वार कर दिया। एक फावड़ा सिर पर और एक उनकी गर्दन पे लगा। सीता देवी का कहना है कि मैं बेहोश हो गई, उसके बाद का मुझे कुछ पता नहीं, लेकिन जो चीखना चिल्लाना या मेरा गुस्सा होना उसकी वजह से बच्चियां तीनों जग गई थीं। मुझे लगता है कि मेरे मारने के बाद उन तीनों बच्चियों को इसने मार डाला। और चूंकि जैसा आप बता रहे हैं मौके पर रिंकी ने सारे कपड़े पहन रखे थे, तो ऐसा लगता है उसने रिंकी को कपड़े पहनाए। हो सकता है उसे उस समय ये लगा हो, ग्लानि हुई हो कि वो वहां से भागा। और बिजली पासी किले के पास जो जंगल है उसमें पीपल के एक बहुत पुराने दरख्त में वो ऊपर चढ़ गया, शायद इसलिए कि ऊपर रहूंगा तो किसी को पता नहीं लगेगा, नीचे रहूंगा तो पुलिस या बाकी घर के लोग ढूंढ लेंगे। और शायद ऊपर चढ़ने या ऊपर से थोड़ा नीचे आने या कंफर्टेबल होने की प्रोसेस में वो वहां से खिसका, नीचे ज़मीन पर गिरा और मर गया। <coughs> पुलिस के रिकॉर्ड में ये तीन तीन बच्चियों की हत्या ये बंद कर दी गई, क्योंकि पुलिस के हिसाब से और वैसे भी आ, किसी को कोई शंका नहीं थी, जो पेपर कटिंग्स हैं मेरे पास, कि प्रदीप ने ही इन तीनों को मारा। जो वजह उनकी माँ ने बताई वो भी समझ में आती है। चूंकि हत्यारा मारा गया, अपनी मौत मारा गया, इसलिए इस क्राइम के इस क्राइम को आगे बढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं। फाइनल रिपोर्ट लगी और तीन तीन जान जाने के बाद फाइल बंद हो गई। आज की घटना, आज की घटना में एक कामुक लड़के ने सारे रिश्ते नातों को तार तार कर दिया और मानवता को शर्मसार कर दिया। पकड़े जाने पर तीन मासूमों की हत्या कर दी, जिसमें से एक डेढ़ साल की बच्ची भी थी। क्या कसूर रहा होगा, वो तो पहचान भी नहीं पाएगी, लेकिन उसको भी मार दिया। अपने को छिपाने के लिए कि मैं पकड़ा न जाऊं, मेरे पे किसी की नज़र न पड़े, पीपल के बड़े दरख्त पे चढ़ गया। और नियति को शायद यही लगा होगा कि इसके पाप की सज़ा तत्काल ही मिल जाए। वहाँ से फिसला, नीचे गिरा और मर गया। पर ऐसा हुआ क्यों? कौन सी परिस्थितियां ऐसी थीं कि तीन तीन बच्चियों की हत्या हो गई? एक तो ये सीता देवी के पार्ट पर ये लापरवाही है कि जो बच्ची मंदबुद्धि है, दिव्यांग है, अपनी बात न कह पाती है न सुन पाती है, उसकी बाकी बच्चियों से सबसे ज़्यादा केयर होनी चाहिए थी। अपने पास रखती, सपोज करिए वो भाग रही थी, कारण ढूंढती कि ऐसा क्यों कर रही है, उसके पास क्यों सोती है, कोई ना कोई तो कारण होगा। और जब सोती है तो कभी कभार रात में एक आध बार उन्हें चेक, कैसा, ऐसा नहीं है कि पहली बार उसने ऐसा किया होगा प्रदीप ने। इसका कारण भी पुलिस ने जानने की कोशिश की। तो प्रदीप का जो झोला था जिसमें उसके कपड़े वपड़े थे, उसमें बहुत ढेर सारे चॉकलेट और टॉफ़ी के रैपर मिले। और भी बच्चे हैं, अगर रैपर पड़ा हुआ मिलता तो पूछते कि कौन टॉफ़ी लाया, किसने खाया। ऐसा लगता है वो जानबूझ के वो चॉकलेट और टॉफ़ी ले आता था और संभवतः जब सब सो जाते थे रात में ही टॉफ़ी और चॉकलेट की लालच देकर उस बच्ची के साथ गलत हरकत करता था।
दूसरा, मैंने हमेशा आपको बताया कि जब भी घर में बच्चियां हों, जवान हों, छोटी हों, बड़ी हों, महिलाएं हों, तो किसी भी गैर मर्द को घर की एक्सेस नहीं देनी चाहिए, चाहे वो रिश्तेदार हो, चाहे दोस्त हो, चाहे परिवार का हो। क्योंकि मेल मेंटलिटी या ये कह लें कि किसी का जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है किसी के ग्रो करने का, वो कब विकृत हो जाए इसका कोई भरोसा नहीं है। मेल का मतलब मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूं, ऐसे विकृत मानसिकता वाले पुरुषों की बात कर रहा हूं जो मानसिक रूप से विकृत होते हैं। और इस बारे में मैंने कम से कम आपको 10 से 15 घटनाएं बताई हैं, पूरे सारे एपिसोड्स को मिला दें। एक घटना तो बहुत प्रोमिनेंट है जो मेरे शायद कैरियर में सबसे ख़राब घटना जिसको मैं मानता हूँ, जिसमें एक स्कूली बच्चों को रिक्शे से घर और स्कूल ले जाने वाले लड़के ने, आदमी ने बल्कि दो ढाई सौ बच्चियों के साथ गलत हरकत की थी। लेकिन जब उसने ये बैटरी वाला रिक्शा ले लिया, तो उस पर पेरेंट्स अपने बच्चों को नया नया लिया था, नया नया शुरू हुआ था, किसी योजना में मिला था, तो पेरेंट्स उसको उस बहुत छोटे बच्चों को, बच्चियों को उससे भेजने को तैयार नहीं हुए। सबके दरवाजे पे गया, धीरे धीरे जब वो मिले तब तक एक डेढ़ साल हो गया था। फिर एक बच्ची के साथ उसने कुकर्म किया, उसको मार दिया, बोरे में बंद कर दिया, लाश को ले जाकर सामने कहीं फेंक दिया। आप देखिएगा इस घटना को, बहुत ही मार्मिक, बहुत ही गंभीर घटना थी। तो ऐसे विकृत लोगों के बारे में मैं आपको बता चुका हूं। इसलिए घर में महिलाएं, जवान लड़कियां, बच्चियां, कोई भी हो, किसी भी बाहर के व्यक्ति को, मेल को, लड़के को, कम उम्र का हो, ज़्यादा उम्र का हो, कभी ऐसे घर की एक्सेस नहीं देनी चाहिए, रखना ही नहीं चाहिए। पुराने ज़माने में तो जो आज भी ग्रामीण क्षेत्रों में इवन बहन भाई अगर हम उम्र हैं तो उनको अलग अलग कमरे में सुलाया जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सब एक जैसे होते हैं, लेकिन ये कुछ प्रथाएं हैं चल रही हैं, उनके पीछे कोई ना कोई रीज़न रहा होगा। और इतनी जो घटनाएं मैंने इस तरह की बताई हैं जिनमें किसी को एक्सेस दे दी गई घर पे और उसने सारे रिश्ते नाते तोड़कर और सारी हदें पार कर दी, ऐसे कम से कम 10-15 एपिसोड्स मैंने सुनाए हैं।
हमारे ख्याल से आज के लिए इतना ही। और मेरी बात से आप सहमत होंगे, नहीं सहमत हैं तो आप हमें मेल करें, कमेंट में लिखें। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं अपना mail ID, R A J E S H Rajesh P A N D E Y, कोई स्मॉल नहीं, कोई कैपिटल नहीं, कोई गैप नहीं, कोई अंडरस्कोर नहीं, rajesh pandey six one at the rate of Gmail dot com. आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।